हृदय रोग, घुटनों का दर्द, वजन को घटाने और आंखों की रोशनी को बढ़ाने में चमत्कारी है ये चीज। इसके साथ में एडी से चोटी तक शरीर की हर बीमारी का इलाज करती है। दोस्तों, वे लोग जो वेजिटेरियन हैं और मछली नहीं खा सकते, उनके लिए Fish Oil की गोलियां एक वरदान के समान हैं, एक चमत्कार के समान हैं। मछलियां अनेक जाति प्रजातियों की पाई जाती हैं, किंतु जिन जातियों से मछली तेल प्राप्त किया जाता है उनमें ट्राउट, हेलिबिट, टूना और सालमोन प्रमुख हैं। मछली तेल से हमारे शरीर को बहुत तरह के फायदे होते हैं और मछली का तेल हमारे शरीर में सभी विटामिन और मिनरल की कमी को पूरा करता है। इसके साथ में हृदय रोग, घुटनों का दर्द, वजन घटाने, आंखों की रोशनी को बढ़ाने और एडी से चोटी तक शरीर के सभी रोगों का इलाज करता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं मछली के तेल से होने वाले फायदों के बारे में। डिप्रेशन भगाए। रिसर्च के अनुसार मछली के तेल में ओमेगा थ्री पाया जाता है। इस कारण से यह व्यक्ति में अवसाद, उदासी, चिंता, व्याकुलता, मानसिक थकान, तनाव आदि मानसिक रोगों को दूर करता है और व्यक्ति में सक्रियता का संचार करता है। हृदय रोग। मछली तेल में उपलब्ध ओमेगा थ्री हृदय को स्वस्थ और रोगों से दूर रखता है। यह रक्त में हानिकारक कोलेस्ट्रॉल एलडीएल को कम करता है और लाभकर कोलेस्ट्रॉल एचडीएल को बढ़ाता है। इस प्रकार मछली तेल के नियमित उपयोग से हृदयघात होने की संभावना बहुत अधिक कम होती है। शरीर की सूजन को कम करें। शरीर में सूजन भले ही थायराइड की वजह से हो या फिर सिरोसिस की वजह से, मछली का तेल उसको कम करने में बहुत अधिक सहायक है। रोज दिन में तीन ग्राम मछली का तेल लेने से सूजन को कम किया जा सकता है। घुटने का दर्द। जिन लोगों को घुटने के दर्द की समस्या है यानी कि आर्थराइटिस की समस्या है, उसमें यह मछली का तेल बहुत अधिक फायदेमंद होता है। लेकिन मछली का तेल बिल्कुल प्योर तथा सिंथेटिक रहित होना चाहिए, जिससे यह और भी अधिक फायदा हमारे लिए करता है। त्वचा के लिए त्वचा की झुर्रियां तथा रूखापन मछली के तेल के सेवन से दूर होता है, जिससे व्यक्ति का सौंदर्य और आकर्षण बढ़ता है। इसमें डीएचए और ईपीए एसिड पाए जाते हैं, जो कि जरूरी फैटी एसिड होते हैं और यह सीधे ही त्वचा के सौंदर्य से जुड़े होते हैं। यह त्वचा के अनेक रोगों जैसे दाद, खाज, खुजली आदि के उपचार में भी उपयोगी सिद्ध होता है, जिसके लिए इसकी मालिश की जा सकती है। गर्भावस्था। गर्भावस्था में स्त्री द्वारा मछली के तेल से के सेवन करने से गर्भस्थ शिशु के मस्तिष्क और आंखों के विकास में सुधार होता है, जो इसमें उपस्थित डीएचए के उपस्थिति के कारण होता है। इससे गर्भस्थ शिशु के शारीरिक विकास में भी सहायता मिलती है। वजन को घटाने में अगर आप Fish Oil के साथ साथ रोजाना व्यायाम करेंगे और अपने आहार में भी बदलाव लाएंगे तो आपका वजन तेजी से कम होने लगेगा। Fish Oil शरीर में जमा चर्बी को गलाकर कम कर देता है। आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए Fish Oil के सेवन से आंखों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और आंखों की रोशनी भी तेज होती है। इसके अलावा यह मानसिक ध्यान लगाने में भी मदद करता है। अगर आप किसी काम में ध्यान नहीं लगा पाते तो मछली तेल के सेवन से आपकी यह समस्या सही हो जाती है। तो दोस्तों, यदि आप भी शरीर में एडी से चोटी तक कहीं भी किसी भी तरह की बीमारी से परेशान हैं तो आप इस तेल का सेवन कर सकते हैं और इससे आपको चमत्कारिक नतीजे प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।